मैं ये सवाल पोजता हूं कि क्या आपके यहां जो भी 150 इंदू बचे हैं क्या उनके संटिमेंट सर्ट नहीं होंगे क्या अपने अपने ही पाकिस्तानी हिंदू के बारे में नहीं सोचा कि मैं ये बयान दे रहा हूं तो क्या होगा अब वो लोग वो लोग जो ये कहते हैं जी इंडिया वालों को जवाब दो इंडिया वालों को जो है आप मूँ तोड़ जवाब दो इंडिया वाले जो अर्चा है लोग रांजल है या जो भी है यूट्यूब और होने क्या जवाब दूँ बताएं ये अब जो इन्हों ने लोग भाई ने स्वाल किया मेरे पास जवाब नहीं है मैं क्या जवाब दूँ अच्छा काम करते हो ने जब पॉजिटीव बात बोलते हो तो मैं उसको बहुत ज़ादा प्रमोट करते हूँ अभी आबिद भाई वाला हुआ बाकी चीज़ ऐसा नहीं है कि मैं पॉजिटीव सच जोचा वह हमेशा वही रहेगा जूट reaction sorry reaction में ये आता है कि आप मतलब किसी पाकिस्तान के लोगों की सोच दिखा रहे हैं इंडिया के लोगों के भाई ये देखें पाकिस्तान ने ये बोला पाकिस्तानी ने ये बोला no doubt मैं मानता हूँ के 90 अगर 100 में से 90% ना एक्जेंपल दे रहा हूँ आप दिखाएं आपका right है 20% जो positive बोलते हैं आपकी यानि 10 वीडियो में से कोई 2 वीडियो ऐसी भी आनी चाहिए कि पाकिस्तान के इस इंसान ने या इस लड़के ने इस लड़की ने इंडिया के बारे में बहुत अच्छी बात की मैं appreciate करता हूँ इस पाकिस्तानी को या मैं appreciate करता हूँ कि पाकिस्तान के लोगों की सोच बदल रही है देखिए जब भी ऐसी वीडियो आती है वो तो on record है मैं तो इसमें कुछ चुपा नहीं सकता मेरे दर्शक भी जानते हैं on record आपके आविद्भाई के वीडियो आई मैंने उसको बहुत-बहुत सरा मैंने का देखो यह है असली चीज यह सही सोच है इसके पहले आपके ही चैनल पर कोई आया होगा या जो बाटी पाकिसान के दूसरी यूटूबर से उनमें भी एकका दुक्का क्यूंकि इनके नंबर पर पड़े हुए है रूस के वहाँ पर जाईएगा देखिएगा जो भी इस तरह की पॉजिटिव बात करता है मैं उसको दिखाता हूँ मैंने का देखो यह बंदा सही है जो पाकिस्तान का बहला चाहता है तो संख्या कम है इसलिए आपको लगता है कि शायद मैं जादे त इसलाम के बारे में या पाकिस्तान के बारे में आपकी बुक्स में आपके स्लेबस में क्या पढ़ाया जाता है देखे हमारे बुक्स में इसलाम के बारे में ऐस सच कुछ नहीं पढ़ाया जाता कि जी इसलाम ऐसा है वैसा है हमें ये पढ़ाया जाता है कि इस देश में हर धर्म के लोग रहते हैं हमारी किताबों में लिखा है कि सिख भी हैं, जैन भी हैं, इसाई भी हैं, मुसल्मान भी हैं, हम सब कई सैकडों साल से एक साथ मिलकर इस देश में रह रहे हैं, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ाया जाता है, पाकिस्तान बहुत बुरी कंट्री है, हमें पाकिस्तान से नफर करने चाहिए हमारी आप कोई भी किताब ढूंडो किसी भी बच्चे से भी पूछ लो शुरू से लेकर और कॉलेस तक वार्स के बारे में पढ़ाया जाता है उनके रीजन्स बताया जाते हैं वार्स क्यूं होई कश्मीर के वज़े से होई किसने कब हमला किया कैसे वार्स आग कि पिछले दो से तीन साल में या साल भर में आपके टेक्स्ट बुक में एंटी हिंदू और नौन मुस्लिम के खिलाफ जो पढ़ाया जा रहा है उसकी संख्या बढ़ा दी गई है यह मैं नहीं कह रहा है यह आपके आंगे रिपोर्ट कह रही है इस तरीके से स्लेबस में च कहता हूँ अगर आ रही है क्योंकि अभी मैं स्कूल का स्टूडेंट तो नहीं हूँ मैंने नहीं देखा वो स्लेबस तो इसके ओपर मैं देखूंगा प्रापर आ रही है मैं ऐसे पाकिस्तानी ओपनली कहता हूँ कि यह बहुत गल्ट बात है अच्छा नेक्स यह बताएं लोग भाई आप काफी experience रखते हैं आपकी age भी मतलब मेरे से तो at least ज्यादा है तो मुझे यह बताएं कि आपने इंडिया का बुरा टाइम भी देखा है इंडिया बुरे टाइम में रहा है के नहीं रहा है नहीं नहीं बिलकुल रहा है आप 90 का दौर मेलें जी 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 वो किया हुआ क्या हमें भी बताएं थोड़ा देखे हुआ ये कि हमने forward looking शुरू की हमने जो हमने हिस्टरी में हमने गलतियां की उन गलतियों को सबसे पहले हमने पहचाना कि हमने इन इन जगह पे गलतियां की 90 में जब एक दौर था कि जब हमें सोना तक बेशना पड़ गया गिर भी रखना पड़ गया क्योंकि economy हमारी खराब हो गई थी और ये इसलिए हुआ क्योंकि बहुत सारी policies जो थी वो काम नहीं कर रही थी तो 90 के दोर में हमने मतब सरकार ने यहां के आवाम में सारे लोगों ने मिलकर ये सोचना शुरू किया कि नहीं यह बुरा वक्त हमे आप एजुकेट नहीं करोगे आप दुनिया में जो पढ़ाया जा रहा है उसके लेवल पर लेकर नहीं आओगे उससे आगे नहीं बढ़ोगे तब तक आप अपने देश का भला नहीं कर सकते और आज मैं यह बहुत प्राउडली कह सकता हूँ कि हमारी education system ने मैं यह नहीं क हमें बेते results चाहिएं तो सबसे पहला हमने काम किया कि अपने education पे काम किया उसके अलावा बाकी लोगों के लिए काम किया जी लोगों को किस तरह के दिक्ते आ रही है उनके लिए हमने काम किया हमने बी पील काड लेकर आए हम गरीबों के लिए काम कर रहे हैं हम देखे जब से मोधी सरकाराई गरीबों के घर के लिए काम किया सरकार ने घर बनवा कर दिया टॉलेट्स नहीं थे हमने पिछल सरकार आपने टाइलेट बनाओ इंडिया में उसकी वीडियो या फोटो आप बेजो कुछ मैंने ऐसा सुने आप वीडियो फोटो बेजो आपको सरकार उसके पैसे देगा बिल्कुल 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 आपने अगर टाइलेट बना लिया सरकार आपको उसका पूरा पैसा देती है कि सरकार ये लीजे पैसा अब घर के लिए गरीबूं के घर के लिए योजना लेकर आई सरकार ने का कि जी एक रुपे महीने में आप दो साल में आप बारा रुपे दो और दो लाग तक का इलाज फ्री पाओ किसी भी इस्पताल में ये जोजना लेकर आए हम अलोक बाई मुझे ये बताएं कि जैसे अभी प्रेशर रहा यूएस की तरफ से रशिया को लेकर आपके उपर प्रेशर रहा आपने आईल नहीं लेना मतलब रशिया के उपर सेंक्शन सी आपको भी डिरेक्टली डिरेक्टली इंडिया वालों को रोका गया इंडिया वाले नहीं रुके और ओपनली आपके जो कॉर्ण मिस्टर हैं उन्होंने बहुत ओपनली बोला के भाई नहीं हम तो लेंगे हमने जो पक अपने इंडिया की बेहतरी के लिए अपनी पबली की कर रहा, इंडिया किसी की नहीं सुन रहा, इंडिया सिरफ इंडिया के लिए काम कर रहा है, और ऐसा कैसे पॉसिबल है? देखिए शोई भाई इसमें दो तीन चीजें समझने लाइक है इसमें डराने की धमकाने की ऐसी कोई बात नहीं क्योंकि देखिए ये वर्ल्ड पॉलिटिक्स है इसमें सब अपना एजंडा देखते हैं अपना फाइदा देखते हैं जिसके पास थोड़ी जादा टाकत होती है वो थोड़ा स्टैंड कर जाता है जिसको लगता है कि नहीं यार हम डिपेंडेंट है किसी पे तो वो थोड़ा सा टोन डाउन कर जाता है मैं यहाँ पर पाकिस्तान का एक्जामपल इसलिए देना चाहूंगा चोड़के वो टर्की के तरफ चले गए आप को यह पता है कि सौदी और टर्की में नहीं पड़ती तो पाकिस्तान ने हमेशा स्टांस बदला है इंडिया ने कभी स्टांस नहीं बदला इंडिया हमेशा नीड्रल रहा ताकि न आपकी न आपकी जो हमें अच्छा लगे का ये शुरू से है या आज से नहीं है आपको शायद पता होगा कि शुरू से हम नॉन इलाइन्मेंट पे चले हैं फिल्कुल ऐसे ये जब फायदा आज हमें गिला है जिसको लेकर वो कंट्री चलता है तो ड्वैलमेंट की तरफ जाता है और जो कि हम देख रहे हैं इंडिया के मामले में हम देख रहे हैं लोग बढ़ ये बताएं लेट्स पोस मैं पाकिस्तान का फॉरण मिनिस्टर हूँ या कल को होता हूँ लेट्स पोस तो आपके पास आता बोलेगा ये तो विदेश नीती डिपेंड करेगी कि उस समय हालात कैसे हैं अगर आप अभी के हालात पर अगर बात करें कि अभी जो इस्थिती है तो इसमें मुझे ने लगता कि इंडिया की तरफ से रिस्पॉंस जाएगा और मुझे ये भी ने लगता कि पाकिस्तान की तर आपड़ोर पे रास्ते बनते हैं अगर आप देखेंगे जिस तरह से आपके विदेश मंत्री ने भायानात दिये हैं हमारे प्रियम के खिलाफ या एसजर्शंकर के खिलाफ तो यह रास्ता वो नहीं है जो सुलह की तरफ जाता है यह रास्ता बढ़काने वाला है यह रास् वैसे दिया जाए अलोग भाई next question मेरा आप से ये है कि आपको no doubt इंडिया में बहुत देखा जाता है even पाकिस्तान के लोग भी आपको देखने लगे हैं पहले भी देखते होंगे लेकिन मेरा जब उन से सवाल जाता है तो कहते हैं कहीं ना कहीं आप negative side की बात करते हैं जो कि हमने discuss भी किया ये बताएं आपका क्या message है पाकिस्तान की यूथ को आप आफिर हमारे बड़े हैं बड़े बाई हैं क्या message देना चाहेंगे कैसे हम development की तरफ आए और secondly हमारी क्या सोच बदलती नजर आ रही है यूथ की आपको देखे जैसे आपकी सोच बदलती होई मुझे नजर आई आपकी सोच बदली तो आपके वीडियो जो भी आप डालते हो इंडियन वीजो जब देखते हैं तो उनके को समझना होगा कि और करना क्या है उन्हें कश्मीर क Sutra अगे आने वाले श्हला मेरा आप श्युक्ंतर कर शाल से करते लेंगे अपने नफट लेके किताब हमने 750 आलएक defenders क्या है हमने अगला टार्गेट रखा है कि हम इसको तो अगले तीन से चार साल में हम इसको टू ट्रिलियन डॉलर का एक्सपूर्ट बनाना चाहते हैं और पाकिस्तान के हालत आज क्या है 75 यह बाद कि एक बिलियन डॉलर के आगे मतलब हर चीज कर लिया लेकिन अभी तक पैसे उनों ने रिलीज नहीं किये तो यह चीज आज के युवाओं को समझनी होगी कि भाई उनके लिए फायदे मंद क्या है इंडिया से दुश्मनी कश्मीर या फिर पाकिस्तान की प्रोग्रेस पाकिस्तान की डेवलप्मेंट अरे यार मैं तो कहता हूँ कि अपने आपको डेवलप करो सब कुछ करो उसके बाद लड़ते रहन है कि पाकिस्तान की नेगिटिव खबर चलाता है यही वो इंडियन जो इस टैम आपको मशवरा आपको एडवाइस दे रहा है और मुफ्स में दे रहा है बलीव मी हमें हम अगर इन चीजों पर फालो करें इन चीजों के उपर इंप्लिमेंट करें अगर हम जैसे इंडिया वालों ने अपने एजुकेशन सिस्टम को बेहतर किया अपने ड्वैलमेंट की तरफ के अपनी जो फारंग पॉलीसीज है उसको बिलकुल कलियर रखा ऐसे ही हम रखेंगे तो बेहतरी की तरफ जाएंगे लेकिन हमें कश्मीर की बात की जाती है कभी मजभ कार्ड का बताया जाता है कभी ये बताया जाता है शाद पूरी दुनिया में अगर कोई दुश्मन है वो मोसली बताया जाता है कुछ लोग अच्छी बात भी करते हैं मोसली ये का जाता है दुश्मन है तो वो इंडिया है या फिर अमेरिका है और उसी अमेरिका के पास हम बार बार डालर के ये जाते हैं ये चीजें जब हम reality को accept नहीं करेंगे हम आगे नहीं बढ़ेंगे लोग भाई last question है आप से बहुत आज कल trending ये एक चीज चल रही है हमने ये आज से चार माँ पहले पांच माँ पहले start की थी के सारे ही पाकिस्तान के यूट्यूबर इंडिया के साथ interaction my first visit to India my first visit to New Delhi इस तरह की चीजें चल रही है और दूसरी side से अभी बहुत तेजी से मुझे ये देखने को मिल रहा है कि वहाँ पर ये कहने को नजर आ रहा है कि शायद ये security issue है शायद मतलब ये ISI की तरफ से ये चाइना की तरफ से कुछ planned किया गया ये कुछ ऐसा setup है लोग भाई आपका बहुत experience है बड़ी नजर आपकी क्रीब से आप ये देखते हैं आपको लगता है कि ऐसा भी होता है कि मतलब आप जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो कोई security issue होगा ये इस तरी कैसे कुछ होगा आप इसके उपर आप मैं चाहता हूँ कि आप बताएं ताकि देखने वाले सुने देखिए दो चीज़ें इसकी मैं और आप बात कर रहा है ये security issues नहीं हो सकते क्योंकि मैं आपको कोई location नहीं दिखा रहा है मैं आपको अपनी चीज़ नहीं दिखा रहा है आपको कोई सबूत पेश नहीं कर रहा है कि जी देखे आपका शक है ये शक मैं दूर कर रहा हूँ यहां पर अपनी बातेरा हूं अपने ऐसे सवाल उठाओ जिसे पाकीस्तान कमझोर दिखे अबदुल्गासी साब का और रिकॉर्ड बयान है तो आप सो सकते हैं कि जब इतने बड़े पद पर रह चुका वेक्ति ये बाते कहे रहा है तो जाहिर से बाते कि जब इंडिया से और पाकिस्तान के यूटूबर्स इंडिया में ऐसा करेंगे तो यह होगा और यकीन मानिए जो हमारी होम अफेर्स मिन कर सकते हैं लेकिन यहां पर क्या और है कि आप हर किसी को रोक नहीं सकते अब आपने इंडियांस अंजान है कि यह चीज़ें नहीं दिखानी है लेकिन तब भी दिखाई जा रही है यह sensitive issues है यह नहीं होना चाहिए इसके अंदर यूट्यूबर्स को भी देखने की जुरूरत है कि आप चो चीज़ दिखा रहे हो क्या वो दिखाने वाली है क्या उसके अंदर किसी का मतलब एक तो sentiment hurts होने वाली बात होती है दूसरे नंबर पर क्या कोई security issue है तो वो यह मेरे पे भी depend करता है और जो दूसरे लोग का रहे हैं सब पे depend करता है ठीक है लेकिन अलोग भाई ऐसे तो अगर देखा जाए जो विलॉगर होते हैं इंडिया से हों पाकिस्तान से हों जो कि अपना गार भी दिखाते हैं उसके बाद अपनी रोड दिखाते हैं जैसे बड़े ज तो फिर फर्क है अगर फिल्मों के भी शूटिंग धाए जाते हैं बहुत सारी चीज़े दिखाए जाती है लेकिन फर्क है उसमें क्या होता है कि वह चीज़े लाइव नहीं होती है वह रिकॉडड़े हैं वह चीज़ें पहले से की जा चुकी है कई बार हमें लगता है ना agencies होती है वो ensure करती है कि सारी चीज़ें proper हों कोई ऐसी चीज तो ना हो जाए जो नहीं दिखनी चाहिए इसमें क्या है कि आप इस चीज़े लाइव देख रहे हो लाइव location ट्रैक हो रहा है चाइना इस मामले में बदनाम है मतलब चाइना के आप जब रिपोर्ट्स पढ़ेंगे कि चाइना ने कहा का आपको पता है कि दुनिया भर से चाइना के जो camera हो क्यों हटाए जाना था इस चीज़ें जिनकी assembly में जिनकी national assemblies में चाल रही है मैं वीडियोज का रहा हूँ तो ये मुझे चाहिए कि मैं इसके ओपर सोच हूँ और जो दूसरे यूट्यूबर्स हैं उनसे भी मेरी request है कि kindly आप चाहे live करें जो भी करें पहले सबसे पहले अगर views बैठ जाएं आपके mind में अगर मतलब बस ये बैठ जाए कि उसके views ज्यादा मेरे कम तो मैं भी वही करूँ और उसको करने के चकर में आप उससे मतलब ऐसा कुछ करो जो के नहीं करने वाला तो उससे नुकसान होगा उससे even trust issues में भी मतलब फरक आएगा वहां के लो क्योंकि जब तक जो जिस टॉपिक में वीडियो बना रहा होता हूं उससे related हर चीज जब तक मैं चेक नहीं करता अगर मुझे views के लिए बनाना हो ना तो मैं रोज एक वीडियो डाल सकता हूं और जिसको लाको वीडियो आ सकते हैं तो लोग मुझे देखेंगे मेरी बातों को analyze किया जाएगा और जब वहां पर मैं हलका पड़ूँगा तो जाहिर सी बात है कि आप फिर नजर में आओगे कि आप यह गलत कर रहे हो तो यह चीज समझनी बहुत जरूब है कि जब तक देखे हर चीज का एक पैमाना होता है अगर आप ऐसी चीज़े कर रहे हो ऐसा काम कर रहे हो तो उसकी एक knowledge होनी चीए कि आपने यहां तकी knowledge है आप चीजों को इस नजरी से देखते हो नहीं तो बहुत बचकाना लगता है बहुत हलका फुलका लगता है आप गलत facts बोल जाते हो आप गलत चीज़े बोल जाते हो वो लाकों लोगों तक पहुंच जाती है उन किसी के लिए भी आप कोई अपने कोई विचार कोई सोच शेर करना चाहें मैं आपके लिए भी कहूंगा आप अच्छा काम कर रहे हैं और आपके साथ सारे लोगों से कहूंगा कि किसी भी subject जब आप चुलने तो उसके बारे में पढ़ें जरूर उसके बारे में neutral चीज़े पढ़ें एक चीज़ को चार जगों से चेक करें कि जो इसने कही है क्या वो बात सही है अगर चार जगों से आप चेक करोगे ना तो आपको चार चीज़े पता चलती है फिर आपको तै कर पाना बहुत आसान हो जाता है कि क्या सही है क्या गलत है क्या प्रोपगेंडा है या तेरी वज़ा से हमारी वज़ा से क्या लगता है आने माले दो साल चार साल पाइच साल मैंने मैंने देखे हम कोशिश कर सकते हैं लेकिन जो यह तार जुड़ता है ना तार जुड़ता है तरकारों में